अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राशिद मिनाज और आप देख रहे हैं Automation Spot. आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा fatek plc में हम मूव फंक्शन किस लिए यूज़ करते हैं। तो हम आज देखेंगे मूव फंक्शन के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था ऑफ डिले टाइमर और ऑन डिले टाइमर के बारे में। अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा नहीं है तो मैं वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और आई बटन से भी आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलते हैं अपनी इस टॉपिक के ऊपर मूव फंक्शन को देखते हैं। Stay tune with us. Subscribe करें Automation Spot को और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करें। प्रेस करने के बाद ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। वेल फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आ जाता हूँ अपने सॉफ्टवेयर में विनप्रो लेदर, और यहाँ पर मैं एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। मॉडल आपने अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है। मेरे पास एफ बी एस है, पॉइंट ट्वेंटी फोर है एंड मॉडल है एम सी। सो आपके पास जो पी एल सी है अपने मॉडल के हिसाब से आपने सिलेक्ट करना है। Okay, then okay. सो दोस्तों, मूव फंक्शन के लिए हम किस लिए यूज़ करते हैं ये हम चेक करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर एक अपना नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट ले लेते हैं। Let suppose यहाँ पर हमने एक्स ज़ीरो लिया है, ठीक है। एक्स ज़ीरो लेने के बाद हम यहाँ पर एक्स ज़ीरो से एक मेमोरी को ऑपरेट करा लेंगे, set M zero. Okay, then again हम एक नॉर्मली ओपन क्लोज कॉन्टैक्ट लेते हैं, एम ज़ीरो। वेल then यहाँ पर हम टाइमर ले लेते हैं T two hundred. P V में हमने डालना है फ्रेंड्स डी ज़ीरो डाल देते हैं। Okay, data register D zero. Well so हमें यहाँ पर फंक्शन को यूज़ करना है, ठीक है, और यहाँ पर मूव। सो यहाँ पर हमारे पास एस है और डी है, ठीक है। सेट वैल्यू होगा और जो हमने मूव करवाना है कौन से डेटा रजिस्टर में वो होगा, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं T two hundred D two. Let's see what happen. Simulation में आ जाते हैं और इसको रन में कर देते हैं। जैसे ही मैं रन में करता हूँ और यहाँ से मैं एक्स ज़ीरो को सेट करूँगा, ये देखें आप क्या हो रहा है। यहाँ पर जो टी टू हंड्रेड की वैल्यू है वो हमारे पास डी टू में मूव हो रहा है, ठीक है।
अब यहाँ पर एक काम और हम करते हैं, स्टॉप पीएलसी, और यहाँ से मैं प्रेजेंट वैल्यू को लेट सपोज हम टेन सेकंड कर देते हैं, ठीक है, ओके। Then हम यहाँ पर पीएलसी को रन मोड में डालते हैं। अब ये टेन सेकंड के बाद ये हमारा मेन मकसद था मूव फंक्शन को चेक करना, ठीक है। मूव फंक्शन में आप किसी भी वैल्यू को, जैसे टी टू हंड्रेड की वैल्यू ये देखिए टी टू डी टू में मूव हो रहा है, यानी डेटा रजिस्टर टू में मूव हो रहा है, यानी कोई भी वैल्यू, टाइमर की वैल्यूज़, आप डेटा रजिस्टर की वैल्यूज़ मूव कराना चाहते हैं कोई भी डेटा, वो ईज़िली एक जगह से दूसरी जगह मूव हो जाता है। मूव फंक्शन का काम यही है। अब यहाँ पर हम रिवर्स करके देखते हैं। अब हम रिवर्स में ये करेंगे कि D T two hundred and D two. अब देखते हैं क्या होता है। अच्छा जी, दोबारा हम इसको ऑन करते हैं। जैसे ही हमने सेट किया है, यहाँ पर रीसेट की वैल्यू डालते हैं हम X one, then reset M zero. अब हम इसको रीसेट करेंगे और उसके बाद अगेन रन करेंगे, ठीक है। इसको ऑफ कर लेते हैं, यहाँ से इसको ऑन करते हैं। रीसेट हो गया, टाइमर भी हमारा रीसेट हो गया। इसको ऑफ करते हैं, इसको अगेन ऑन कर लेते हैं। ये देखें आप, अब क्या हो रहा है दोस्तों, अब ये हो रहा है मेरे फ्रेंड्स कि ये जो डेटा टी डी टू की जो वैल्यू है ये टी टू हंड्रेड में मूव हो जा रहा है। That's the reason कि मूव फंक्शन आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। तो आज का वीडियो था हमारा मूव फंक्शन से रिलेटेड। सो नेक्स्ट वीडियो में न्यू फंक्शन के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।